परिचय, विद्यार्थी गणों इन दो समुच्चियों को देखें। इन दो समुच्चियों के बारे में आप क्या कह सकते हैं। ये दोनों सम समुच्चे हैं। बहुत अच्छा, ए तथा भी सम समुच्चे हैं। अब यदि हम इस सम समुच्चे को यानि सी को लेते हैं, तो ह हम इसके बारे में क्या कह सकते हैं। समुच्चे C, समुच्चे B, तथा समुच्चे A का उप समुच्चे है। सर, एक उप समुच्चे क्या है? आओ, मैं तुम्हें बताता हूँ। उद्देशे इस पाठ के अंध में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। उप समुच्ची की व्याख्या करना, घात समुच्ची को परिभाशित करना, सार्वत्रिक या सार्व समुच्ची को जानना, वेन आरे की व्याख्या करना, समुच्चियों पर संक्रियाएं लिखना, उप समुच्चे जब हम एक समुच्च को परिभाशित करते हैं, तब यदी हम उस समुच्च के हिस्से को लें, तो हम उसकी रचना कर सकते हैं, जो एक उप समुच्च कहलाता है. अताहा उधारन के लिए हमारे पास समुच्च एक दो तीन चार पांच हैं, इसका एक उप समुच्च एक दो तीन है, एक दूसरा उप समुच्च तीन चार है, अथवा और भी एक उप समुच्च एक है, हालाकि एक छय एक उपसमुझे नहीं है, चूंकि इसमें एक अवियव छय सम्झे है, जो इसके मोल समुचे में नहीं है सामाने रूप में B का एक उपसमुझे A है, यदी और केवल यदी A का प्रत्य अवियव B में हो अन्ने परिभाशाएं वे अवियफ सम्मिलित हैं जो A में नहीं है तब A B का एक उचित उपसमुच्च है तो इस संबंध को निर्दिष्ट करने के लिए हम इस प्रतीक का उप्योग करते हैं। यदि समुच्च A में केवल A की ही अवियफ है तो हम उसे एक एकल समुच्च कह दे हैं। इस प्रकार A एक एकल समुच्च है। अब इन प्रतीकों को देखे। पहले का मतलब तातपर हैं तथा दूसरे का मतलब यदि और केवल यदि है। आर के उप्समुच्च के रूप में अंत्राल एक वास्तविक अंत्राल एक ऐसे गुणों वाला वास्तविक संख्याओं का एक समुच्च है जहां समुच्च में दो संख्याओं के बीच की संख्या भी समुच्च में संबलित होती है। उधारण के लिए सभी संख्याओं X अंतराल शुन्ने चोटा या पराबर X चोटा या पराबर 1 से को संतुष्ट करने वाला समुच्च है, जिसमें शुन्ने और 1 समेत उनके बीच की सभी संख्याओं संभलित हैं। माना की A, B, R के अंतर गद आते हैं तथा A, B से छोटा है। तब वास्तविक संख्याओं का समुच्च य इस तरह है की A छोटा है Y से, Y छोटा है B से जिसे विवरित यानि खुला अंतराल कहा जाता है तथा A, B से निरुपित किया जाता है। A और B को छोड़कर A और B के बीच के सभी बिंदू विवरित अंतराल A, B के अंतरगत आते हैं। संवरित यानि बंद अंतराल को इस प्रतीक द्वारा निरुपित किया जाता है। संब्रित यानि बंद अंत्राल एक ऐसा अंत्राल है जिसमें अंतिबिंदू भी संब्रित होते हैं। घात समुच्चे यदि हमारे पास एक समुच्चे ABC है तब इसका एक उप समुच्चे A या B अथवा AC इत्यादी हो सकते हैं। तथा ABC भी ABC का एक उप समुच्च है तथा रिक्त समुच्च भी ABC का एक उप समुच्च है। पी यदि मूल समुच्च में N सदस हैं तब घात समुच्च में 2 की घात N सदसे होंगे। उधारण, समुच्चे A, B, C में तीन सदसे हैं. A, B, तधा C. अता, घात समुच्च में दो की घात तीन बराबर आठ होने जाहिए, जो की हैं. सार्व समुच्चे परिभाशा समुच्चे जिसमें विचारा धीन समस्या में समलित सभी अवियव, अथवा वस्तुएं समलित होती हैं, सार्वत्रिक या सार्व समुच्चे कहलाता है. अन्य सभी समुच्चे सार्वत्रिक किया सार्व समुच्ची के उप समुच्चे हैं, सार्व समुच्ची को प्राया यू से तथा उसके सभी उप समुच्चियों को अक्षर A, B, C इत्यादी द्वारा प्रदशित किया जाता है. सार्व समुच्ची का उधारण सभी पूढांकों के समच्यों के लिए सार्वत्रिक समच्य परिमेश संख्याओं का समच्य हो सकता है। वर्ष 1880 के आसपास वेन आरेक की कलपना जौन वेन द्वारा की गए थी। एक वेन आरेक को एक समतल में खींचे एक सरल बंद वक्रों के संग्रह से बनाया जाता है। वेन आरेक के द्रिश्टांत एक वेन आरेक कींचने के लिए सबसे पहले एक आयत कींचते हैं जो आपका सार्वत्रिक कहलाता है। वेन आरेक के संदर्भ में सार्वत्रिक सब कुछ नहीं होता है किंदू वह सब कुछ होता है जिसके अंतरगत आप अभी काम कर रहे हैं। आईए निम्नलिखित वस्तुओं की सूची तयार करते हैं छचूंदर, हंस, रेबिड सकंक, गीज, कीडे, खोडे, एडमिन्टोसोरस, प्लेटिपस और एक मोटी बिली हम अपने सार्वित्रिक को पशू बुलाएंगे आईए हम चीजों को उनके छोटे होने, रोएं, अत्वा, बत्तख, चंचु के अनुसार उन्हें वर्गी करेट करते हैं हमारे वर्गी करण को दर्शाने के लिए हम वरिद्ध खींशते हैं अब हम आरेक में अव्यफ डालेंगे या वरिद्धी करेंगे चचूदर, रैबिडिसकंक तथा मेरी बिल्ली सभी छोटे वा रोहदार हैं हंस, गीज तथा एड़्बिंटो सोरस सभी बत्तक चंचु हैं केडे छोटे हैं मगर रोहदार नहीं हैं और घोडे रोहदार हैं लेकिन छोटे नहीं हैं और नहीं बत्तक चंचु हैं, हाला कि वे पशु हैं, वे हमारे सार्वत्रिक समुच्च के भीतर फिट होते हैं, लेकिन वृत्ति के बाहर. समुच्चियों पर संक्रियाएं, सम्मिलन या संग सम्मिलन दो समुच्चियों ए तथा बी का समुच्च है, जिसमें वे अवियव होते हैं, जो ए के अवियव हैं या बी के अवियव हैं. ए सम्मिलन बी को इस तरह लिखा जाता है, यदि ए बराबर 3,4,6 तथा बी बराबर 1,2,3,5,6 तब ए सम्मिलन बी बराबर 1,2,3,4,5,6. उधारन यदि ए अभाजे संक्याओं का समुच्च है तथा बी सम्म संक्याओं का समुच्च है तब ए समिलन बी बराबर एक्स इस तरह है कि एक्स सम है अथ्वा एक्स अभाजे है. यदि A बराबर X इस तरह है कि X 5 से बड़ा है तथा B बराबर X इस तरह है कि X 3 से छोटा है तब A सम्मिलन B बराबर X इस तरह है कि X 3 से छोटा है या X 5 से बड़ा है वेन आरेक, सम्मिलन या संग एको लाल रंग के वृत से तथा बी को नीले रंग के वृत से प्रदशित किया जाता है। सम्मिलन में लाल या नीले या पीले रंग के सभी बिंदू सम्मिलित होते हैं। सम्मिलन की संक्रियाओं के कुछ गुण सम्मिलन एक क्रम विनिमे संक्रिया है ए सम्मिलन बी बराबर बी सम्मिलन ए सम्मिलन एक सहचर संक्रिया है ए सम्मिलन बी सम्मिलन सी बराबर ए सम्मिलन बी सम्मिलन सी तस्समग अवियफ का नियम फाई सम्मिलन की अन्हिनता है ए सम्मिलन फाई बराबर ए वर्ग सम्नियम A सम्मिलन A बराबर A U कनियम U सम्मिलन A बराबर U क्या आप जानते हैं? घात समोचे दुई पद प्रमे से संबनतित है एन अव्यवों वाले एक समोच के घात समोच में के अव्यवों वाले समुच्चियों की संख्या NCK का एक संयोजन होगी जिसे दूइपद गुडांक भी कहा जाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं एक समुच्च A को एक समुच्च B का उप समुच्च कहा जाता है यदि A का प्रते का व्यव, B का भी अव्यव हो अंद्राल R के उप समुच्च है एक समुच्च A का एक हाट समुच्च A के सभी उप समुच्चियों का संग्रे है इसे P A दोहरा प्रदशित किया जाता है विचारा धीन समस्या में समले सभी अव्यवों अत्वा वस्तुओं के समुच्च को सार्वत्रीक या सार्व समुच्च कहा जाता है वेन आरेक अत्वा समुच आरे वो आरेक है जो समुच्चियों के एक परिमित संग्रह के बीच सभी संभावी तार्किक संबंधों को दिखाता है दो समच्चियों A और B का समिलन उन सभी अव्यवों का समच्च है जो या तो A में हैं अत्वा B में हैं